Hello everyone, welcome to Core Learning. आज से पीईटी की सीरीज़ शुरू की जा रही है जो कि प्योर English मीडियम में है। यहाँ आपको सारे क्लास और पीडीएफ English में मिलेंगे। तो हम लोग आज शुरू करेंगे हिस्ट्री के टॉपिक से। पहला टॉपिक है Indus valley civilization. शुरू करते हैं। The first scholar to use the term Indus valley civilization was John Marshall. The civilization was spread over Sindh, Balochistan, Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat, western UP and north Maharashtra. अब देखते हैं यहाँ सबसे टॉप पे नॉर्थन मोस्ट साइट कौन सी थी इनकी, मांडा जो कि जम्मू कश्मीर में है। साउथर्न मोस्ट साइट दाइमाबाद जो महाराष्ट्र में है। Eastern most site Alamgirpur UP में है। और जो वेस्टर्न मोस्ट साइट था वो सूत खातेदार पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर पे है, बलूच के पास। बात करते हैं इनके इंपॉर्टेंट साइट्स की। पहला है हड़प्पा सिविलाइजेशन जो कि रावी नदी किनारे पंजाब पाकिस्तान में स्थित है। दयाराम सैनी 1921 में पहले इनके खोज करता थे। फाइंडिंग्स कौन कौन सी यहाँ की इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स जो हड़प्पा सिविलाई हड़प्पा में मिली है वो सब है। ग्रेनरी, वर्कर्स के क्वार्टर मिले हैं, वर्जिन गॉड्स की सील मिली है, सिमेट्री मिले हैं, stone symbols of lingam and yoni मिली है, कॉपर स्केल और मेल टॉर्सो मिला है। टॉर्सो का मतलब होता है बॉडी का वो पार्ट जिसमें सर ना हो, गर्दन से लेकर कमर तक का हिस्सा, उसको कहते हैं टॉर्सो। तो मेल टॉर्सो एक मिला है वहाँ पे। दूसरा है मोहनजोदारो, इंदस नदी के किनारे सिंध पाकिस्तान में स्थित है ये भी। रखलदास बनर्जी इसके खोज करता थे। यहाँ की इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है great bath, assembly hall, Pashupati Mahadev की मूर्ति मिली है, ब्रॉन्ज न्यूड वुमन डांसर की मूर्ति मिली है, प्रिस्ट किंग की मूर्ति मिली है जिसको बियर्ड मैन भी कहते हैं, और मेसोपोटामियन सील मिला है। अगला है चांदुदारो, इंदस नदी सिंध पाकिस्तान में स्थित है, इंदस नदी के किनारे। मैके 1925 में इसकी खोज किए थे। और यहाँ के इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स है ink pot, lipstick, metal work के काम के सबूत मिले वहाँ, बीड मेकर शॉप्स मिले हैं, terracotta model of bullock cart और ब्रॉन्ज टॉय कार्ट मिले हैं। देखा जाए तो लिपस्टिक, इंक पॉट और ऐसे बहुत से सजने संवरने के सामान चांद रातों से मिले हैं। तो यह इससे यह मालूम पड़ता है कि या तो फैक्ट्री वाला इलाका होगा या फिर मार्केट वाला इलाका होगा। उसके बाद आता है लोथल, जो भोगवा नदी के किनारे गुजरात इंडिया में स्थित है। इसके खोजकर्ता एस आर राव थे। 1954 में इसकी खोज हुई थी। यहाँ की मेन फाइंडिंग्स थी dockyard, rice husk, fire altar, double burial, terracotta model of ship, Persian and Iranian seal, painted jar. Painted jar के ऊपर बर्ड एंड फॉक्स के इमेजेस बने हुए हैं। और फायर अल्टर का मतलब होता है हवन कुंड, वहाँ पे हवन कुंड की भी एविडेंस ट्रेस किए गए हैं लोथल से। अगला है कालीबंगा। कालीबंगा घग्गर नदी किनारे राजस्थान में स्थित है। अमला आनंद घोष इसके खोज करता थे 1951 में। और यहाँ के मेन फाइंडिंग से block field, seven fire altar, सात हवन कुंड मिले वहाँ से, डेकोरेटेड ब्रिक्स मिले हैं, wheels of the toy cart मिले वहाँ से।
कालीबंगा पंजाब में, राजस्थान, सॉरी राजस्थान में स्थित है, घग्गर नदी के किनारे। अब बात करते हैं बनावली की। तो बनावली भी घग्गर नदी के किनारे ही है, लेकिन ये हरियाणा में है। इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा राजस्थान से, घग्गर नदी के किनारे ही है हरियाणा में। आर एस बिष्ट इसकी खोज करता थे 1973 में। यहाँ की फाइंडिंग्स कुछ ज़्यादा नहीं है। एक क्ले फिगर मिला है मदर गॉडेस का। उसके बाद बात करते हैं धौलावीरा की। धौलावीरा लूनी नदी के किनारे गुजरात में स्थित है। जेपी जोशी इसकी खोज करता थे। यहाँ की फाइंडिंग्स है water harnessing system, large well and a bath stadium. Water harnessing का बहुत बड़ा यहाँ पे सिस्टम मिला था और एक स्टेडियम जो कि धोलावीरा में मिला। अब बात करते हैं कुछ फैक्ट्स की, INDUS valley civilization के कुछ facts. Only site where the remains of horse found is Sut Kotedar या Surkotada. The main crops of Indus valley civilization were wheat, barley and the Lothal and Rangpur only have the evidence of rice cultivation. जो लोथल और रंगपुर है, बस एक वही ऐसी दो जगह है जहाँ पर राइस कल्टीवेशन का एविडेंस हम लोगों को मिला है अभी तक। और अदर कौन कौन से क्रॉप थे ये जो लगाते, जो हमें एविडेंस मिला है, मस्टर्ड है, कॉटन है, डेट्स है। There was there was extensive foreign trade, Mesopotamian के साथ इनका फॉरेन ट्रेड होता था, इसका भी एविडेंस मिला है। Iron was not known to them, iron का कोई एविडेंस अभी तक नहीं मिला है। उसके बाद अगर पूछा जाए सूट कातेदी और मुंडी गैप कहाँ पर है, तो ये अफगानिस्तान में है। उसके बाद Harappa were earliest people to produce cotton. Harappa were the earliest people to produce cotton. सबसे पहले हड़प्पन थे जो कॉटन प्रोड्यूस किए थे। Barter system was used, barter system was used. उस वक्त कॉइन तो था नहीं, ना ही कॉइन का कोई एविडेंस मिला अभी तक हम लोगों को, तो यह अनुमान लगाया गया है कि बार्टर सिस्टम ही उस time exchange, mode of exchange था। Lothal was an ancient port. आप ऊपर देखे होंगे लोथल में बहुत सारे डॉकयार्ड मिले हैं, व्यापार करने का सील मिला है, मेसोपोटामियन सील मिले वहाँ पे, डॉकयार्ड मिले, तो इससे अनुमान लगाया गया था कि लोथल जो है एक इनका एंशियंट पोर्ट था उस वक्त, INDUS valley civilization का एंशियंट पोर्ट था जिससे ये व्यापार करते थे। इनके मेल डाइटी कौन से थे? The chief male deity was Pashupati Mahadev. Pashupati Mahadev को कहा जाता है कि ये सारे लिविंग क्रिएचर के देवता थे। Indus valley civilization was sorry Indus valley civilization जो था वो पेड़, पक्षी, जानवर की पूजा करते थे और इन सारे जानवरों का एक देवता था जो पशुपति महादेव को ये मानते थे। There was a prevalence of lingam worship. लिंग की पूजा भी वो लोग कर, वो लोग करते थे।
इसका भी एविडेंस ट्रेस हुआ है। एनिमल सराउंडिंग पशुपति महादेव, पशुपति महादेव की जो मूर्ति मिली है उस, उसी मूर्ति में अटैच कुछ जानवरों के इमेजेस पाए गए हैं। कौन कौन से जानवर थे? एलिफेंट, टाइगर, राइनो और buffalo. Elephant, tiger, rhino and buffalo के इमेजेस पशुपतिनाथ जो महादेव हैं उनकी मूर्ति के चारों तरफ मिली है। जानवर और ये पेड़ की पूजा करते थे, जो कि आपको बताया जा चुका है एक बार। Animal and trees worships were prevalence, ज़्यादातर ये जानवर और पेड़ों की पूजा करते थे, उसमें भी मेनली पीपल की पूजा करते थे। उसके बाद है evidence of pictographic script mainly on seal. उस वक्त लिखने का तो कोई सिस्टम था नहीं, तो उस वक्त बस पिक्स के माध्यम से ये लोग अपने मैसेज को कॉन्वे करते थे कि आ, कुछ अगर कहना हो तो वो पिक्स के हिसाब से रहता था, इमेज के हिसाब से ही रहता था। और वही इमेजेस हमें सील पे भी दिखाई दिए हैं, जो कि व्यापार करने पे जो सील यूज होता था उस पे भी पिक्स ही बने रहते थे। तो लिखने का कोई एविडेंस नहीं मिला हम लोगों को अभी तक, सिर्फ पिक्स के ही एविडेंस मिले हैं कि ये लोग पिक्स से ही अपने मैसेज को कन्वे कर रहे थे एक दूसरे को। और क्या हुआ, Humpless bull is represented in the most of the seal. Humpless bull की ही सील सबसे ज़्यादा पाए गए हैं। और आखिरी है the origin of swastika symbol can be traced. Swastika symbol का एविडेंस ट्रेस किया जाता है INDUS valley civilization से। इतना कोई पढ़ना है और कोई भी किताब पढ़ेंगे आपको यही मिलेगा उस सब में। इसको एक बार नहीं कई बार पढ़िए, बार बार पढ़िए, दिमाग में बैठ जाएगा, ज़्यादा टफ नहीं है, आराम से हो जाएगा। एक डेढ़ महीना बचा है पेपर को, तब तक धीरे धीरे हम लोग पूरा कवर कर लेंगे। Thank you.